असलाम वालेकुम हाई विडियो में आपको टूलिप फ्लावर बनाना यानि की ड्राइंग करना और इसकी प्रेंटिंग भी बताऊंगी तो उसे पहले फ्रेंट्स अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं वीडियो को पहले बार देख रहें तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब क प्रेस करें ताकि हमारे अगली वीडियो की नौटिफिक्टेशन आपको मिल सके और आप देख सके हमारी है रेस्टाइन तो जैसा की फ्रेंट्स आप देख सकते हैं नीचे से यू से और अबने उसे दो पंखुडियों यानिकी दो लिफ में उसे डिवाइट कर दिया है औ और बीच का एक पुंकुडि बनाया उसके पाद उपर से दो पंखुडियों अब यहां से निकालेंगे यहां पर एक लीफ डालेंगे इस तरह से यह हमारी एक लीफ हो गई अब हम से एक फ्लावर और और एक लीफ जॉइन करेंगे पहले लिफ बनाते हैं उसके बार फ्लावर बनाएंगे यह हो गई हमारी लिफ अब इसी में से हम फ्लावर निकलना है इस तरह से अब यहां से हम फिर यह उसे का सिप देंगे इस तरह से हो गया अब यह बीच वाला पार्ट बनाना है और उपर से दो बंखुडियों बनाना है और यह हमारा फ्लावर जो है रेडी हो गया तो आपको बहुत सिंपल ड्राइंग बताएंगे अगर आप भी ट्राइग करेंगे तो इंशाल्ला जरूर बनेगा आप ट्राइ तो हम लीफ के लिए ये थीन क्रॉद लिए आप देख सकते हैं या लाइट करेंद लिया है और इन त्र यन शेट से थे पहले लिफ बनांआएंगे अब हर् ये वाने एक नमबर का फ लेच लिया हूआ है आपके पास अगर एक नमबर नहीं है तो आप वसनों टू नंबर क और यहां पर सबसे पहले हमें जो है अपने लीफ को पुरा फील करना है तिक इस तरह से हम लीफ को फील कर लेंगे यह हमारे लीफ फील हो गई कि यहां इस से लुए में सब्सक्राइब मनता चबते हैं ज Taylor Ici online लाप चंप सब्सक्राइब अब क्या उस ब्यंदुम potato क्यों अग्याइब पार इस में से एक तरव बिलकुर अच्छ से एक में अलिपने रहा हुआ के शर्व होने ची तरह आप बीच में भी यहां पर देखिए बिल्कुल बीच से जो है में इस तरह से लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके बाद दिखिए इसमें से एक तरफ हमारे बिल्कुल फिनिशिंग आनी चाहिए और एक तरफ कलर जो हमारा एक दूसरे में मिक्स होना चाहिए ठीक है अब यह तीसरा कलर जो हमारा वाइट इसको में लगाएंगे और वाइट कलर को देखिए बीच में कि अब यहां पर हमारी जो है वह तयार हो चुकि देखिए इस तरह से लिफ तयार हो जाएगी थोड़ी और फिनिशिंग के शाथ करेंगे तो और भी जादा ही अच्छी लेगी तो इसी तरह से हम दूसरी भी लिफ करेंगे तो आप इस तरह से लाइट ग्रीन की जगा सेप ग हो रहता है इंशाल्ला मैं आपको किसी और वीडियो में बताती हूँ वो श्ट कैसे डालेंगे लिफ में और यह से लिफ में ठीक है तो हमारी दूसरी लिफ करेंगे हूं घक है यह तो जीसने कमी हो पूरा कर लिजिए आप डार्पी उपर आलेंगी खना डालेंगे जो किनारे पी जो भी जो भी माधा से किनारे वाला पर्ट रहेंगा इसको कोना फिनिश हीम पहरे दैंगे टेने किस्ट और धाल अब हम यहां पे बीच से लाइनिंग किया हम तक हम इसको भी ब्लाइन करेंगे अच्छे से तो यह दॉट जो यह डार्क श्रह आपा है लाइट श्ट में उससे हमारे जो फ्लावर्स डिजाइन जो भी होती है उसकी फॉपसूर्ती बहुत ही ज्यादा चे जीपती है तो यहां बें आप देश रखते हैं कलर काफी अच्छा लग रहा है आप चाहें तो बना सकते हैं लेकिन वीडियो में आपको बहुत अच्छा दिख रहोगा लेकिन आप सामने से देखें के तो थोड़ा सूना-सूना सा लगेगा हैं तो इस तरह से सुन सुना सार ना लगे खाली-खाली ना लगे इसकी लिए कहां पर हम वाई शट देरहेए हैं शिट проблема बिल्कुल जाम पर पर बिच हमें दिया था उसके बाजों में लगाना है और जिसतरह पर और यहां पर वाई 2 ऑपर की तरह लगाना है छे मुझ करना ह हमारी बन चुकी है और इसी तरह से हमारे डंठल भी बनेगी बहुत इसी है दोनों कलर हम लेंगे थोड़ा थोड़ा करके दिखिए हमने बुलू शट जादा ले लिए जैभी कोई बात नहीं से बनाते हैं बुलू शट जादा हो गया था हमारे प्रश्में हम देखिए इस त अब हम यह देखिए जो हमारे फ्लावर के पंकुड़ी है इसे हम पहले बनाएंगे क्यों यह पीछ साइट है और इसके बनाने के बाते हैं अगर हम यह बाद में बनाते हैं तो बहुत संभालना पड़ता है और हमारे फिनिशिंग जो फ्लावर की होती वह भी खराब होचा अब करनर रहेगा कॉर्णर से बिल्कुल मरून शड़ लगाएंगे जो भी ड्राव लाइन है उसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा लगाएंगे मरून शड़ा उसको अच्छे से कलर में मिलाएंगे उसको एकदम अच्छे से और यहां पर इसी तरह से दूसरी पंकुटी में कुटी हमें अच्छे से मर्च करना है बहुत ज्यादा नहीं करना है कि कपप ठोड़ा थोड़ा सा लेना एक याँगा जजाँड़ा ही तो थोड़ा कमी ले है अँए उसकूर से उपर से बयानल करते वाई की आउल लाइनिग करेंगी में इक रह चोटे-छोटे चोट लग सिंखने दिखे दो पंखोडियों हमारी बन चुकी है प्रीज अब ये बीच वाई पंखोडिать नाँएёт दोने सायट की पंखोड़िया उनने छोड़ते ओगे ये बीची पंखोडिया बनाेंगे ताकि ज़ब हमें उ हूंपर की पंखोडिया बनाए हो आपशीट asagion किस्टिया तो इस्टार्ट करना भूंगी कोई बात नहीं मैं आपको दूसरी फ्लावर में अच्छे से बताऊंगी पूरी दिसाइन करके दिखाऊंगी ताकि आपको डिटेफ में समझ में किस तरह से बनाना ठीक है तो आप पूरी वीडियो जरूर दिखी इस की पड़ तो इंशाला आप देखेंगे तो इंशाला को समझ में आ जाएगा अब यहां से हम बनाएंगे दूसरा फ्लावर उसको भी स्टार्ट करेंगे और दूसरा फ्लावर हम डालेंगे परपल शेट से पहले इसको कर लेते हैं अपर फिनिशिंग थोड़ी सी हमी देनी है हमारा फ्लावर भी लग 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 रेडियो हो चुका है अगर आप एक परप्रश में वाइट शेट लगा लेते हैं तो इसके उपर आप कोई कलर लगाएंगे तो आपका जो प्रश है वह अच्छा नहीं चलेएगा कलर मिक्स हो के आएगा तो आप जब भी वाइड करे आपको दूसरा फ्लावर करके रिखाते हैं वह भी बहुत इस है जैसे आप देख सकते हैं रेड वाला फ्लावर कितना खुब्सूरत लग रहा है तो इस तरह से बस यह परबर कुल वाला भी फ्लावर है यह उपकूद जादा प्यारा सा और खुब्सूरत है देखिये पहले जो पीचे की दो पंकुडियां है उन्हें में फिल करना है उनको अमबाएंगे और वसको फिल करेंगे और अच्छन टेकर करेंगे में निद्म हैं बहुत सहरें है यह वांश चे को बहुत बतुल जाता है और उसमें यह ना हैं और उसके बाद जो है वाइट शिट पर जैसे कि मैंने कहा कि पीछे की जो पंखोडिया है पहले उन्हें बनाना है तो मैंने पहले की देखिए पीछे की दो पंखोडियों में से एक पंखोडी यह बना रही हूं आपको यह वाला फ्लावर जो है पूरा डेटेल्स में आपको से फ्लाव논 भी बनाने हुँ एक फ्लावर भी बनाइगे हैं डूसरा फ्लावर ऑने से तो के आपके पास कपते हैं या फिर बना सकते हैं कोई सबchodzi बिल्बूशण इसान लगा सकते हैं जो आपके हिसाब से हो जो आपको पशनदो और यहाँ पी यह जो घुशाफ चली करना धूरा है वह ज्यादा अपना जिए अन्दर हमारा ऍालवail निकरन हें तो यौप मात आछ चली意, लünk लेखते हैं究 whats, वाइट देए- असमेहा द्मकल और शेट को बहुत अच्छे से घुमा घुमा के जिस तरफ से आपके घुमा घुमा के शेड करिए तक कि आपके फुलावर जो है उसकी पंखुडी जो अच्छी बने उसकी फिनिशिंग अच्छी आए ठीक है अब देखिए यह जो बीच वाला पाट यानि यह पंखुडी जो कि थोड़ थोड़ी दिख रही है बाहर के साइट से और ऊपर थोड़ जादा दिख लिए और नीचे भी थोड़ी दिख लिए तो इस तरह से देखिए शेड करने के बाद यहां पर इस तरह से शेड सबस्क्राइब करने के भी तुमचे देख सकते हैं कि यह जो पंखुडी थी हमारी अंदर साइड यानि की दू जो पंखुडी आप खुड़ी दिख रही है और यह पंखुडी निचे है तो इसके लिए हमें सबसे पहले करना है क्योंकि अगर हम बाहर वाली कड़ लिए हम इसको करेंगे तो हम जो वाइड कलर वगारा जो हैं हमार लगाए रहेंगे उस पीड डर्क शुट हमार चाड़ जाता है तो मतलब ब्रश अगा तो जो है हमारा कलर दूसरी पंखोड़ी पे चला जाएगा तो इसके लिए हमें पहले जितनी भी बैक्शाइट की पंखोड़ी आने की नीची पंखोड़ीया उनको सिप्पाइट करते हुए बनाते हुए उपर आना है उसके बहाँ सबसे उपर आली पंखोड़ी करने है ठीक है मैंने बहुत सारी वीडियो बें अपो इस तरह के बताया है तो आप जो है व तब खुज अमल में आएगा कि प्रिंटिंग करना इतना आसान नहीं है बलकि बहुत ही मुश्किल है अगर आप करने लगेंगे तो आपके लिए कुछ नहीं है अगर आप नहीं करते हैं तो आपके लिए बहुत ही जादा टफ है बहुत ही मुश्किल है क्योंकि करने वालों क पूरा देखेंगे तो आप को स्मिलेंगे जो चोटी से चोटी जनकारिया रहती है वो सब मिलेगी और आपको सब जानने के लिए जनने को मिलेगा कि क्या कैसे कहा का अना है ठीक है अभी देखिए यहां पर मेरी पंखुडी पूरी हो गई है उपर वाले पंखुडी पर जो ह और यह देखिए हमारा यह फ्लावर भी लगबग लगबग पूरा होने वाला है तो अगर आप हमारे यहां ओनलाइन क्लास करना चाहते हैं तो कर सकते हैं अउनलाइन क्लास में करवार ही हूँ 21 से 25 से पचीश से पचीश से बज़े तक क्लास टाइमिंग है और जो है जो फीस है वो धाई हजार है एक महिने का कोर्स है आप एक महिने में माशालला अच्छी से प्रेंटिंग सिख जाएंगे और प्रेक्टिस करते रहेंगे तो इस अलाव का हाथ भी साफ हो जाएगा वीडियो में मैं नंबर डाली हूँ वाट्सअप पर को जब भी कॉंटेक्ट करें वाट्सअप पर करें आपको वाट्सअप पर सारे डिर्ट्स मिल जाएगे ठीक है फ्रेंट्स अगर मैं तुरंत रिप्लाई नहीं करती हूँ तो मैं बाद में रिप्लाई करूँगी इसके लिए आपको नाराथ होने की इसे जाल के छोड़िए इंशनल्ला मुझे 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 मिलती ही मैं आपको जरूर रिपलाई करोगी अगर आप सीखना चाहते हैं तो ज़ूइन करने के लिए 21-25 तक जोइन कर सकते हैं मतलब ज़ुइन होने के लिए पेमेंट करके अपना नाम ढाल सकते हैं एक् वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय दूआ में रखिए अलाहाफीज